डियर स्टूडेंट्स, आज जो हमारा टॉपिक है फर्टिलाइजेशन, निषेचन। निषेचन की जो प्रक्रिया होती है वो किस प्रकार से होती है, इसके बारे में हम डिस्कस करें। उससे पहले हम पॉलिनेशन के बारे में बात करते हैं। जो परागकण होते हैं वह परागकण जो स्टिग्मा तक पहुंचते हैं भिन्न प्रकार की एजेंसी के द्वारा। पोलन ग्रेन्स का स्टिग्मा तक पहुंचना पॉलिनेशन कहलाता है। इसमें भिन्न भिन्न प्रकार की एजेंसी होती हैं जो कि पोलन ग्रेन्स जो परागकोश से जब लिबरेट होते हैं उसके पश्चात भिन्न प्रकार की जो एजेंसी होती है उसके द्वारा वह स्टिग्मा तक पहुंचते हैं। जैसे इंसेक्ट के द्वारा, जल के द्वारा या जंतु के द्वारा या बर्ड्स के द्वारा, इनके द्वारा स्टिग्मा तक पहुंचते हैं। तो इस प्रकार से जो परागकोश है, परागकोश से लिबरेट होने के बाद में जो स्टिग्मा तक पहुंचते हैं उसे हम पोलिनेशन कहते हैं। फर्टिलाइजेशन की बात करें निषेचन के बारे में, तो इसकी सीधी सी डेफिनेशन है कि मेल और फीमेल जो गेमेट होते हैं उनका फ्यूज़ होना निषेचन कहलाता है। मेल गेमेट जो परागकण है उसके बारे में हम बात कर रहे हैं। फीमेल गेमेट जो हम ओव्यूल की डिटेल हमने स्टडी की, उसके अंदर जो एग सेल होती है उस एग सेल से जो पोलन ग्रेन के जो मेल गेमेट जो बनते हैं बाद में, उनका फ्यूज़ होना निषेचन कहलाता है। तो इस प्रकार से जब पोलन ग्रेन्स जो जर्मिनेट होता है उससे पोलन ट्यूब बनती है, उस पोलन ट्यूब के थ्रू मेल गेमेट है वह ओव्यूल तक पहुंचता है, पोलन ट्यूब के थ्रू परागनलिका के द्वारा ओव्यूल तक पहुंचता है। इस कारण से जो Angiosperms में जो फर्टिलाइजेशन है, ये प्रोसेस है, वो साइफनोगेमस प्रकार की मानी जाती है, नाल युग्मनी प्रकार की मानी जाती है, क्योंकि जो मेल गेमेट होता है वो पराग नलिका के द्वारा ओव्यूल तक पहुंचता है। इस फर्टिलाइजेशन प्रोसेस में कुछ स्टेप्स हैं, हम स्टेप्स के माध्यम में माध्यम से हम इसमें डिस्कस करेंगे।
जैसे पहला स्टेप आता है जर्मिनेशन ऑफ पोलन ग्रेन्स, जो परागकण है उनका जर्मिनेट किस प्रकार से होता है। तो इसके बारे में हम पहले भी इनकी संख्या के बारे में भी हमने पढ़ा था कि ऐसे पोलन ग्रेन्स जो वायु के द्वारा पोलिनेशन होता है उनमें संख्या अत्यधिक होती है, इंसेक्ट के द्वारा होते हैं या बर्ड्स के द्वारा होते हैं, उनमें उनकी नंबर्स कम होते हैं। पोलन ग्रेन्स विभिन्न एजेंसी के द्वारा जब स्टिग्मा पे पहुंचता है, वो स्टिग्मा के पहुंचने के बाद में जो स्टिग्मा के अंदर जो कुछ लिक्विड मटेरियल जो स्रावित होता है, उस लिक्विड मटेरियल को अब्जॉर्ब करके या उस लिक्विड मटेरियल से वह है चिपक जाते हैं पोलन ग्रेन्स, और उसके अंदर जो नमी है उसको अब्जॉर्ब करते हैं, और अब्जॉर्ब करने के बाद में इसके अंदर पोलन ट्यूब का निर्माण होता है। पोलन ट्यूब जो इंटाइन है वह जर्म पोर से बाहर आती है इंटाइन, और बाहर आने के बाद में जर्म ट्यूब का निर्माण होता है। यह वृद्धि जब करती है, आगे बढ़ती है, जब पोलन ट्यूब कहलाती है। तो इस प्रकार से इसमें पोलन ट्यूब बनती हैं। इस डायग्राम में हम देख पा रहे हैं जो पोलन ग्रेन्स जर्मिनेट होने के बाद में इसकी जो पेपिली होती हैं, इसकी जो सेल्स होती हैं स्टिग्मा की, उस सेल्स के बीच में से होती हुई ये पोलन ट्यूब आगे बढ़ती है। सामान्यतः जनन कोशिका के अंदर जनन कोशिका से मेल गेमिट बनते हैं। कुछ ऐसे प्लांट्स होते हैं जिसके अंदर लिबरेट होने से पहले इनका निर्माण हो जाता है। सामान्यतः परागनलिका में दो नर युग्मक बनते हैं। पोलन ट्यूब के शीर्ष भाग में ट्यूब सेल होती है, उसके पीछे मेल गेमिट होते हैं दोनों, और वृद्धि करती हुई आगे बढ़ती है। सामान्यतः जो पोलन ग्रेन्स होते हैं उसमें एक ही जो पोलन ट्यूब है उसका निर्माण होता है, जिसे मोनोसाइफनस कहते हैं। कुछ ऐसी भी फैमिलीज होती हैं जिसके अंदर जो पोलन ग्रेन्स होते हैं उनमें एक से अधिक पराग नलिकाएं निकलती हैं, जिन्हें हम पॉलीसाइफनस भी कहते हैं। और जर्मिनेशन जब इसमें होता है पोलन ग्रेन्स का, तो जैसे स्टिग्मा पे पहुँचते हैं, पहुँचने के कुछ समय बाद में इसमें जर्मिनेट होता है पोलन ग्रेन्स। जो समय लगता है पहुँचने के बाद और जर्मिनेट होने तक, वह उसका जर्मिनेशन पीरियड कहलाता है। अलग अलग प्लांट्स में अलग अलग इसका टाइम होता है, कुछ मिनट से लेकर कुछ घंटे तक का भी जर्मिनेशन की जो पीरियड है वह पाया जाता है। और जो वर्तिकाग्र होती है वो पोलन ग्रेन्स को स्पेस देती है। इसके अलावा जो वर्तिकाग्र है वो जर्मिनेट होते हुए जो पोलन ग्रेन्स होते हैं उनको नमी प्रदान करती है। इसके अलावा जो पोलन ग्रेन्स हैं उसको ड्राइनेस से भी बचाती है। इसके अलावा पोलन ग्रेन्स को जो इसके टिश्यूज़ होते हैं उसके मध्य प्रवेश करता है जब पोलन ट्यूब, तो उसको नमी भी प्रोवाइड करती है। तो इस प्रकार से स्टिग्मा बहुत ही इम्पोर्टेंट पार्ट है इसका एक। सेकंड पॉइंट आता है अपना पाथ ऑफ पोलन ट्यूब, पराग नलिका का मार्ग। जैसे इसमें हम डायग्राम में देख पा रहे हैं, पोलन ग्रेन्स एक से ज़्यादा भी स्टिग्मा पे आते हैं, जर्मिनेट भी होते हैं, बट सक्सेस है उनमें से एक पोलन ग्रेन होता है। तो वह स्टिग्मा पे आने के बाद में स्टाइल से होता हुआ ओव्यूल तक पहुंचता है। तो जैसे इस स्टाइल के अंदर ये जो प्रवेश करता है तो इसका ये पाथ है। तो जो वर्तिका में विशेष प्रकार के टिश्यूज़ होते हैं जिसे ट्रांसमिटिंग टिश्यू या प्रेषणीय ऊतक कहते हैं, उनकी उपस्थिति के आधार पर कुछ स्टेप भी हैं, उनके मध्य में से होता हुआ ये पोलन ट्यूब है वो ओव्यूल तक पहुंचता है। इसकी जो प्रेजेंस का या इसकी उपस्थिति का ट्रांसमिटिंग टिश्यू उसके आधार से इसमें तीन प्रकार हैं। ओपन स्टाइल है, हाफ क्लोज स्टाइल है और इसमें क्लोज स्टाइल है। जैसे कि नाम से ओपन स्टाइल है, it means इसमें सुस्पष्ट नाल होती है इसके अंदर, और उस नाल से ही वो जो पोलन ट्यूब है वो अंदर प्रवेश करती है। इस जो नाल की जो सरफेस होती है चारों ओर से, वो आगे बढ़ने में और उसके न्यूट्रिशन प्रदान करने में ये हेल्प करती है। इसी प्रकार से सेकंड है अपना हाफ क्लोज स्टाइल यानी आधी बंद। तो जैसे ओपन है इसकी बजाय अपेक्षा करती है कम चौड़ी होती है। इसकी जो चारों ओर जो प्रेशर टिश्यू और ट्रांसमिटिंग टिश्यू है उसके कुछ लेयर्स होते हैं जो ग्लैंडुलर्स होते हैं। इसी प्रकार से नेक्स्ट है क्लोज स्टाइल। It means इसमें कोई किसी प्रकार की नाल वगैरह नहीं होती इस प्रकार की, जो आ, सिंपल या इजी रूप से पोलन ट्यूब आगे वृद्धि कर सके। तो इसमें ट्रांसमिटिंग टिश्यू होता है। इस टिश्यू के बीच में जो स्पेस होता है जिसे इंटरसेलुलर स्पेस कहते हैं, उस स्पेस से होकर या उसके मध्य से होकर ये अंडाशय तक या कहें तो ओव्यूल तक पहुंचती है। एग्जाम्पल के रूप में जैसे धतूरा कपास में क्लोज स्टाइल पाई जाती है। तो इस प्रकार से इसमें पाथ के आधार पर इसमें तीन हो गया, open style, half and close. तो इस प्रकार से तीन प्रकार की इसमें स्टाइल पाई जाती है। जो ट्रांसमिटिंग टिश्यू है वो इसको पाथ प्रोवाइड करवाता है। नेक्स्ट आता है अपना ग्रोथ ऑफ पोलन ट्यूब। जो पोलन ट्यूब है वो किस प्रकार से आगे वृद्धि करती है। ग्रोथ ऑफ पोलन ट्यूब के बारे में बात करें, किस प्रकार से ये वृद्धि करता है, चूँकि हम पहले इसके बारे में डिस्कस कर चुके हैं। जो इंटरसेलुलर स्पेस जो होते हैं उससे होती है ये अंडाशय तक वृद्धि करती है। ये भी माना जाता है कि जो ओव्यूल होते हैं उसके द्वारा, ओव्यूल के द्वारा कुछ रासायनिक पदार्थों का सिक्रेट होता है, जिसके के कारण से पोलन ट्यूब है वो अट्रैक्ट होती है, जिसके कारण से वो आगे बढ़ने में हेल्प करते हैं। इसे रासायनिक अनुचलन या कीमोटैक्सिस मूवमेंट भी कहा जाता है, जिसके कारण से इसकी जो पोलन ट्यूब की जो वृद्धि है उसकी जो दिशा है वो ओव्यूल की ओर ही होती है। नेक्स्ट है entry of pollen tube in ovule. Ovule के अंदर प्रवेश कैसे कर, कैसे करती है? तो ओव्यूल के अंदर अंडाशय तक जो पोलन ट्यूब प्रवेश कर, पोलन ट्यूब जो बढ़ती है, तो सामान्यतः ये देखा गया है कि जो माइक्रोपाइल पार्ट होता है उस माइक्रोपाइल पार्ट से ही जो पोलन ट्यूब है वह प्रवेश करती है। लेकिन प्रवेश करने के आधार पर इसमें कुछ तीन कुछ टाइप हैं, पोरोगेमी, मिजोगेमी और चलाजोगेमी। पोरोगेमी it means सामान्यतः इसी प्रकार का इसके अंदर पाया जाता है। इसमें जो माइक्रोपाइल होता है, बीजांड द्वार क्षेत्र होता है, से ही होकर बीजांड तक ये पहुंचती है। तो ये सबसे सुविधाजनक इसका मार्ग भी है, जो सबसे अपना जो पहला है ये पोरोगेमी है, जिसमें यहाँ से होकर इसमें प्रवेश करती है। इसी प्रकार से ये मिजोगेमी, मिजोगेमी जैसे इसमें देख, देखा आपने इंटेगुमेंट्स को भेदती हुई पोलन ट्यूब यहाँ प्रवेश करती है, उसके बाद में इसमें माइक्रोपाइल साइड में आके एम्ब्रियोसेक में प्रवेश करती है। इसी प्रकार से चलाजोगेमी, जैसे नाम से ही इसमें क्लियर है कि जो चलाजल पार्ट होता है उस पार्ट से इंटेगुमेंट्स को भेदती हुई और ये इसमें प्रवेश करती है। तो इस प्रकार से इसमें तीन इसके मार्ग हैं, तीन मार्ग से ये ओव्यूल तक ये पहुंचता है पोलन ट्यूब। इसके अलावा हमने सेतु के बारे में हम डिस्कस कर चुके हैं कि कोशिकाओं का कुछ ग्रुप होता है, आउटग्रोथ होती है, जो कि जो पोलन ट्यूब होती है उसको ओव्यूल की तरफ भेजने में हेल्प करता है, उस टिश्यू का हम सेतु या ऑब्टूरेटर भी कहते हैं। नेक्स्ट जो स्टेप है, entry of pollen tube into embryo and discharge of male gamete. हम entry of pollen tube into embryo sac की बात करें तो जैसे एम्ब्रियो सेक से पहले अगर ओव्यूल में प्रवेश करता है तो चलाजल पार्ट या मीजो या फिर माइक्रोपाइल तीन दिशा में से प्रवेश कर सकता है ओव्यूल के अंदर। बट जो एम्ब्रियो सेक होता है उसके अंदर माइक्रोपाइल साइड से ही इसमें पोलन ट्यूब इंटर होती है। तो चूँकि हमें पता है कि जो माइक्रोपाइल साइड में तीन सेल होती हैं, सेंटर में होती है एग सेल होती हैं, इसके जो पार्श्व है लेटरल साइड है उसके अंदर दो सहायक कोशिका या जिसे हम सिनर्जिड सेल हमें बोलते हैं। तो जैसे इसमें एम्ब्रियो सेक में प्रवेश करती है तो जो परागनली का जो प्रवेश है वो या तो सिनर्जिड सेल एवं एम्ब्रियो सेक की वॉल के बीच से या सिनर्जिड सेल एवं एग सेल के बीच से या सिनर्जिड सेल को भेदते हुए पोलन ट्यूब अंदर प्रवेश करती है। तो इस प्रकार से तीन इसके पाथ हो गए एम्ब्रियो सेक में प्रवेश करने के लिए। तीन पाथ, नंबर एक एम्ब्रियो सेक और सिनर्जिड के बीच से, एम्ब्रियो सेक की वॉल और सिनर्जिड सेल के बीच से। दूसरा सिनर्जिड सेल और एग सेल के बीच में से। थर्ड सिनर्जिड सेल को भेदते हुए। तो इस प्रकार से तीन भाग से ये एम्ब्रियो सेक में प्रवेश करती है और एग अपरेटस और सेकेंडरी न्यूक्लियाई है उसके बीच में पोलन ट्यूब जाके इनको लिबरेट करती है मेल गैमेट्स को। तो इस प्रकार से लिबरेट हो जाती है। जो पोलन ट्यूब है उसका आगे का पार्ट है वो डिजोल्व हो जाता है अंदर प्रवेश करने के बाद में, अथवा कुछ स्पीसीज ऐसी भी होती हैं जिसमें आगे का जो पार्ट है वह शाखित हो जाता है, दो भागों में विभाजित हो जाता है अर्थात द्विशाखित हो जाता है, जिसमें एक जो अंड कोशिका उसके नज़दीक गेमेट को फ्री करते हैं और एक जो सेकेंडरी न्यूक्लियाई है उसके नज़दीक जो मेल गेमेट है वह फ्री हो जाता है। तो इस प्रकार से मुक्त होने के बाद में इनमें फ्यूज़ हो जाता है।
तो जो फ्यूज़ होने के बाद में जो प्रोसेस आता है उसको युग्मक संयोजन अथवा गैमेटिक फ्यूजन कहते हैं, जिसमें एग सेल और जो एक मेल गैमेट है उनका जो संयोजन है, उसका जो निषेचन है वह सिनगेमी कहलाता है, फर्टिलाइजेशन कहलाता है। दोनों का संयोजन मेल गैमेट और एग सेल कोशिका है उसका संयोजन होना सिनगेमी या फर्टिलाइजेशन कहता है, कहलाता है। तो इस प्रकार से ये एंजियोस्पर्म में इसे फर्स्ट फर्टिलाइजेशन भी कहते हैं, जिससे जाइगोट का निर्माण होता है। सेल है वह टू एन हो जाती है, डिप्लॉयड हो जाती है मेल गैमेट और फीमेल गैमेट का संयोजन होने से। दूसरे मेल गैमेट की हम बात करें तो जो अन्य मेल गैमेट है वह सेकेंडरी न्यूक्लियस है, जो दो पोलर न्यूक्लियस से बनी हुई जो स्ट्रक्चर है उसकी ओर बढ़कर उससे फ्यूज़ हो जाता है। वो फ्यूज़ होने के बाद में जो स्ट्रक्चर बनती है वह ट्रिपल फ्यूजन कहलाता है, क्योंकि ऑलरेडी वह द्विगुणित स्ट्रक्चर है दो पोलर न्यूक्लियाई बनने से और एक मेल गैमेट हो जाता है। इस प्रकार से ये थ्री एन कंडीशन होती है, ट्रिपल फ्यूजन कहलाता है इसे। इससे जो स्ट्रक्चर आगे डेवलप होती है उसको हम एंडोस्पर्म कहते हैं। तो इस प्रकार से जो बनी एंडोस्पर्म की जो स्ट्रक्चर है वह ट्रिप्लोइड होती है। एवं इस प्रकार से हम ये भी देखते हैं कि इसमें निषेचन की प्रक्रिया है वह डबल होती है। पहले सिनगेमी जो फर्टिलाइजेशन है, रियल फर्टिलाइजेशन है, जिसमें मेल गैमेट और एग सेल का फ्यूज़ होता है। सेकंड जो होती है वह मेल गैमेट का, एक अन्य मेल गैमेट का, तथा इसमें जो सेकेंडरी न्यूक्लियाई है जो सेंटर में होता है उसका फ्यूज़ होना। तो इस प्रकार से इसमें दोनों का संयोजन होना सम्मिलित रूप से, कॉमन रूप से डबल फर्टिलाइजेशन कहलाता है। इसकी जो खोज है वह नोवास्चिन, एस जी नोवास्चिन ने की थी। इस डायग्राम में हम देख पा रहे हैं कि पोलन ट्यूब है, पोलन ट्यूब में दो इसमें मेल गैमेट हैं। मेल गैमेट यहाँ से माइक्रोपाइल साइड से ये प्रवेश करते हैं, जिसमें दो ये सिनर्जिड सेल, एक एग सेल है, बीच में ये सेंट्रल सेकेंडरी न्यूक्लियाई है। एंटीपोडल है वो भी डैमेज हो जाती है, उनका कोई रोल नहीं होता। ये सिनर्जिड सेल है वो भी बाद में समाप्त हो जाती हैं। तो इसमें यहाँ हम देख रहे हैं सेकेंड डायग्राम में, इसमें दो ये मेल गैमेट फ्री हो जाते हैं। वो फ्री होने के बाद में यहाँ हम देख रहे हैं कि ये सेकेंडरी न्यूक्लियाई से फ्यूज होता है, एक ये एग सेल से होता है। तो इस प्रकार से इसमें ये डबल हो गया, तो डबल हो गया तो इसी को हम डबल फर्टिलाइजेशन कहते हैं।
इस स्ट्रक्चर में हम देख पा रहे हैं कि यहाँ तो ये जाइगोट एम्ब्रियो डेवलप हो रहा है और ये जो सेकेंडरी न्यूक्लियस जो स्ट्रक्चर है, इससे एंडोस्पर्म स्ट्रक्चर बनती है जो कि थ्री एन है, ट्रिप्लोइड स्ट्रक्चर है। तो इस प्रकार से इसमें दोहरा निषेचन देखने को हमें मिलता है। ये शॉर्टकट इसमें बता रखा है, मेल गेमेट और फीमेल गेमेट, ये आपका उस्पोर। इसी प्रकार से ये त्रिसंलयन होता है, ट्रिपल फ्यूजन होता है, जिसमें ये दो पोलर न्यूक्लियाई है, जिससे सेकेंडरी न्यूक्लियस बनता है। और जो सेकेंडरी न्यूक्लियस है वह मेल गेमेट से फ्यूज होता है। तो इस प्रकार से एन प्लस टू एन है, वो थ्री एन की स्ट्रक्चर बनती है। इस प्रकार से ये एक ए और एक ये ब, अगर एक दो, तो इस प्रकार से इसमें हमें दोहरा निषेचन देखने को मिलता है। क्वेश्चन आता है कई बार डबल फर्टिलाइजेशन क्या होता है, तो इस प्रकार से इसमें दोहरा निषेचन देखने को मिलता है। इस कारण से हम इसको डबल फर्टिलाइजेशन कहते हैं। एक ही आता है क्वेश्चन, ट्रिपल फ्यूजन क्या है, तो इसमें ये ट्रिपल फ्यूजन है जिसमें दो पोलर न्यूक्लियाई हैं, वह फ्यूज होने के बाद में सेकेंडरी न्यूक्लियस बनाते हैं। वो सेकेंडरी न्यूक्लियस है वो मेल गेमेट के साथ फ्यूज हो, हो जाता है, जिसके कारण से ये थ्री एन कंडीशन बनाता है। यहाँ पर ये थ्री एन कंडीशन है जिससे आगे क्या बनता है, भ्रूण पोष बनता है, भ्रूण पोष बनता है अर्थात एंडोस्पर्म बनता है जो कि ट्रिप्लोइड होता है। तो यहाँ इस कारण से हम इसको ट्रिपल फ्यूजन कहते हैं।